Great morning ji, great morning. CMA USA examination की बात करेंगे एंड स्पेसिफिकली आज के इस वीडियो में मैं कोर्स डिटेल की बात करूंगा, जो latest course updated course material that is effective from first September 2024। अभी दो महीने हैं जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं। पहले सितंबर से अगर आप उसकी बाद की विंडो में पेपर देते हैं तो आपको अब नया सिलेबस ही करना पड़ेगा। तो सवाल ये आता है कि नए सिलेबस में you know what are the new things, ऐसे कौन से सेक्शंस हैं, ऐसे कौन से सर्टिफिकेशंस हैं जो इंस्टीट्यूट ने ऐड ऑन कर दिए हैं। आइए उसको हम देखेंगे। आज का वीडियो बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है आपकी लाइफ में, शायद एक नई एक नई you know नया चैप्टर स्टार्ट हो जाएगी भाई CMA USA क्यों नहीं कर लेते, है ना। मुझे ऐसा मालूम है कि मैंने सीए किया, सीएस किया, सीएमए किया, लंदन की डिग्रीज की, अमेरिका की, की, लेकिन कई मेरे ऐसे दोस्त भी थे जिन जो करना चाहते थे और मेरे से ज़्यादा इंटेलिजेंट थे, बट उनके ऐसे सर्कमस्टेंसेस थे, ऐसी सिचुएशंस बन गई कि वो चाह के भी नहीं कर पाए और जॉब स्टार्ट कर दी। लेकिन आज भी उनके मन में कसक है, चू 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 है कि यार एक डिग्री तो होनी चाहिए थी, एक प्रोफेशनल मतलब experience, they have huge rich experience, but they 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 want that they should also have one degree. तो मैं ये आप सभी के साथ ये कहना चाहता हूं कि अगर आप वर्किंग प्रोफेशनल हैं, आप अगर स्टूडेंट हैं, आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं और आपका अकाउंट्स और फाइनेंस बैकग्राउंड है, नहीं भी है, तो बेटे इससे बढ़िया कोर्स मुझे नहीं लगता कि आज की डेट में कोई है। मतलब शॉर्टकट कोर्स है। मैक्सिमम आप एक साल में बारह महीने में, लोग छह महीने बोलते हैं वो बेवकूफ़ बनाते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि हमें छह महीने का सोच के कोर्स ज्वाइन करना ही नहीं चाहिए। आप सिक्स टू नाइन मंथ्स मानिए, you know, and if you are a non commerce student, you know non finance, तो बारह महीने मान के चलिए यार, आराम आराम से देंगे। 2025 में पूरा सीएमए क्वालिफाई बन जाएंगे और हमारे नाम के आगे लग जाएगा CMA USA dot Ramlal, CMA USA dot Shyamlal. तो आइए हम चेक करें कि क्या करें हम CMA USA एग्जामिनेशन की बात करें तो what is the CMA USA course detail. तो मैंने लिखा, मैंने यहां पे लिखा जी, मैंने लिखा सितंबर 24। मैं आज ये जो वीडियो प्रिपेयर कर रहा हूं specifically I am preparing for September September 24। मैं Bhupesh Anand सितंबर 24 से दिसंबर 25 की बात कर रहा हूं। मुझे ऐसा लगता है कि सिलेबस ही काफी मतलब एक दो तीन साल के बाद ही करते हैं, तो फर्स्ट सितंबर इफेक्टिव है। तो इसमें क्या क्या हमारे पास रहेगा, ज्यादा कुछ वैसे इतना कुछ बदलाव आया नहीं, इतना कुछ चेंज आया नहीं। नो डाउट मैं वीडियो तो प्रिपेयर कर रहा हूं कि भाई आपके डाउट्स क्लियर हो जाएं। जो बच्चों ने ऑलरेडी लेक्चर्स लिए हुए हैं, जो जो बच्चों ने ऑलरेडी CMA USA कर रहे हैं, मेरे से नहीं भी लिए तब भी at least you should know कि पहले क्या था, अब क्या है, कहाँ चेंजेस आ गई, कौन से लर्निंग आउटकम ऐड कर दिए, मैं सब बताने वाला हूँ। दोस्तों एक बात मैं आप सबसे बोलने वाला हूँ, कहूंगा कि we know that there are two parts, we all are aware of. आप पार्ट वन पहले दे सकते हैं, पार्ट टू बाद में दे सकते हैं, पार्ट टू पहले दे सकते हैं, पार्ट वन बाद में दे सकते हैं, आप दोनों एक साथ दे सकते हैं जैसे हमारे इंडियन एग्जामिनेशंस में होता है। पार्ट वन अगर आप देखें तो नाम है financial planning performance and analytics.
Financial performing planning performance and analytics. मैंने एक अलग से सेपरेट वीडियो बनाया कि अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो पहले कौन सा पार्ट देना चाहिए, and if you are doing a job आपको पहले कौन सा पार्ट देना चाहिए। मैं अभी उस डिटेल में नहीं जा रहा कि कौन सा पार्ट पहले देना है, बिकॉज ये वीडियो का लॉजिक या टॉपिक कुछ अलग है। मैं कुछ और बताना चाहता हूं कि भाई फर्स्ट सितंबर से इकतीस दिसंबर तक पच्चीस तक अब आपको बनना है तो क्या क्या करना है बेटे। Part one, financial planning, financial performance and financial analytics. आप पहले प्लानिंग तो करते हैं, आप टाइम टेबल बनाते हैं। जब आप स्कूल में थे, आप कॉलेज में थे, आप कुछ भी कर रहे थे, पढ़ रहे थे, तो आप पहले प्लान करते थे कि मैं आज इतने घंटे पढ़ूंगा। इवनिंग में उसको चेक करते थे कि आपने कितनी परफॉर्मेंस कर ली, उसके बाद उसको एनालिसिस करते थे कि परफॉर्मेंस अच्छी गई तो क्या रीजन थे, नहीं गई तो क्या रीजन थे। बेटे इस दुनिया में we have, we all do. Reliance Jio की धज्जियां उड़ा दी बीएसएनएल ने, है ना। तो अब रिलायंस जियो क्या कर रहा है बेटा, वो करेगा कि भाई उसने प्लान किया गया था, परफॉर्मेंस क्या की और उसके बाद एनालिटिक्स क्या हुआ। It is very, it is very simple, it can be applied anywhere. तो बेटे एक पार्ट वन में उन्होंने छह सेक्शंस, छह कॉम्पिटेंसीज, पहले पार्ट वन की बात ही कर रहे हैं, छह सेक्शंस, छह कॉम्पिटेंसीज इंक्लूड किए हैं और उनके ना मार्क्स भी उन्होंने अलॉट कर दिए हैं कि भाई पहला पंद्रह परसेंट है एक्सटर्नल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग डिसीजंस। आप कभी किसी को देखते हैं, आप मेट्रो में जा रहे हैं तो सबसे पहले एक लड़का लड़की को देखता है या लड़की लड़के को देखती है, आउटर फिट देखते हैं, फिजिकल आउटफिट देखते हैं। इसी तरह से as a management accountant when you you will become a certified management accountant, बेटा you will firstly see the financial statement of Apple Industries, the financial statement of Coca Cola, the financial statement of Nerolac Paints, the financial statement of HCL. आप जैसे एक छोटे से बच्चे की रिपोर्ट कार्ड से आप काफी कुछ उस बच्चे के बारे में जान लेते हो, इसी तरह से every corporate entity has a report card and which is named as external financial reports as per IFRS or as per US GAAPs. And on the basis of that also you can decide, you know, that how much is the EPS, how much is the DPS, how what is, what is to be done, what are the notes, what are the director commentary and all that. तो पहला financial planning performance and analytics part one में पंद्रह percent external financial reporting decisions आएगा, पहले भी था अभी भी है, ठीक है जी। Second part, second section, second certification मान लें ट्वेंटी परसेंट की है बेटे, वेरी इंपॉर्टेंट। प्लानिंग, प्लानिंग आप एक कॉर्पोरेट एंटिटी के स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट अकाउंटेंट हैं, आपको पहले प्लान करना है। जैसे आप एलन मस्क के और बीएसएनएल के जो जॉइंट वेंचर हो उसके आप स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट अकाउंटेंट है, आपको प्लान करना है कि what are the strategic decisions, आपकी विजन क्या है, आपका मिशन क्या है, आप स्ट्रेटेजिकली क्या सोचते हो बेटा। वो सारी बातों को हम यहाँ पे प्लानिंग में करेंगे, फिर उसके बजट्स प्रिपेयर करेंगे, cash budget, master budget, production budget, sales budget, functional budget, that is budgeting. And then we will do forecasting. जैसे आप देख रहे हैं ग्लोबल वार्मिंग आ रही है, आप देख रहे हैं, आप देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं इस एटमॉस्फेयर में वाटर की स्केर्सिटी आने वाली है, कहीं ना कहीं पोल्यूशन ज्यादा हो रही है, कहीं ना कहीं कोविड सिनेरियो तो भगवान करे ना आए, 10 साल पहले हुआ था। लेकिन पॉइंट ये आ रहा है कि धीरे धीरे नई डेवलपमेंट्स आ रही हैं, एआई का जमाना आ रहा है, तो आपको फोरकास्ट भी करना है कि आपकी इंडस्ट्री, आपकी कंपनी जिसके आप मैनेजमेंट अकाउंटेंट बनेंगे, आगे फ्यूचर में डिमांड क्या रहेगी। You getting my point? So, so they have included these 6 sections very beautifully, my dear friend. अब ऐसा है ना कि आपने और भी वीडियोस देखे होंगे, बाकी लोग बनाते हैं, मैं नाम नहीं लूंगा, वो क्या है, उन्होंने कुछ किया तो हुआ नहीं है, पर खाली उड़े उड़े 3-4 वीडियोस देखे बनाकर आपको दे देते हो और आप उनकी बातें समझते हो क्योंकि उनके व्यूअर्स ज्यादा हैं, तो आप शायद प्रभावित हो जाते हो, लेकिन आप बेवकूफ हो भाई साहब। आपको अंदर का कंटेंट वही दे सकता है जिसने वो कोर्स को किया हो, जिसने वो कोर्स के बारे में ज्यादा समझा हो या जिसने उसको पढ़ाया हो। तो शायद आप मेरी अंडरस्टैंडिंग से, मेरी बातों से आपको कुछ ऑटोमेटिकली कुछ डिफरेंट फील होगा। तो मैंने कहा पार्ट 1 की बात कर रहे हैं हम, 1 सितंबर 2024 से लेकर 31 दिसंबर 25 की बात कर रहे हैं, और मैं आपके सामने 6 सर्टिफिकेशंस, 6 सेक्शंस जो पार्ट 1 में उन्होंने इंक्लूड किए हैं, उसके 2 सेक्शंस बता भी चुका हूं। डिटेल्ड वर्जन के मैंने सेपरेट वीडियोस प्रिपेयर किए हैं। नेक्स्ट इज परफॉर्मेंस मैनेजमेंट। जब आपने सोचा कि 10 घंटे पढ़ेंगे, लेकिन आप इवनिंग में देखा कि 8 ही घंटे पढ़े, तो why you have studied less 2 hours? तो यू डू कैलकुलेट वेरिएंसेस। आप अपना स्कोर कार्ड बनाते हो, आप अपने लिए वेरिएंसेस कैलकुलेट करते हो, डिफरेंसेस निकालते हो, रीजंस देखते हो, बेटे वो परफॉर्मेंस मैनेजमेंट है। तो आपको सी पॉइंट, आप देखो 40% अगर आप ध्यान से देखो तो बेटे ये दो पार्ट्स इन्होंने इंक्लूड कर दिए, फोर जीरो फोर्टी परसेंट मतलब 20% planning and 20% performance management, balance score card क्या है, है ना। तो डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स यूज करेंगे। उसके बाद हम आए थे cost management, very the most important. मैं जनरली पार्ट 1 में स्टूडेंट्स को बोलता हूं कि पहला, पहला काम ये करें, दूसरा काम आप पहले कॉस्ट मैनेजमेंट करें, और फिर तीसरा आप प्लानिंग बजटिंग करें, और फिर फोर्थ ये करें, और फिर फिफ्थ ये करें, और सिक्स्थ ये करें। ज्यादा समझ आता है। मैंने अपनी रिकॉर्डिंग में भी, अपनी बातों में भी जो लेटेस्ट इसी प्रेफरेंस में किया कि बेटे एक, एक, एक रिलेशनशिप तो बनती है। तो दोस्तों कॉस्ट मैनेजमेंट, जैसे आपको पता ही है कि बेटे आज की डेट में कॉस्ट को मिनिमाइज करना बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया है, कंपटीशन बढ़ता जा रहा है, आप अपना सेलिंग प्राइस नहीं बढ़ा सकते, आपको क्वालिटी भी मेंटेन रखनी है। तो प्रोसेस कॉस्टिंग, कॉस्ट है क्या, मटेरियल क्या है, लेबर क्या है, ओवरहेड्स क्या है, एक्सपेंसेस क्या है, What is fixed cost? What is variable cost? What is semi-variable cost? What is process costing? What is job costing? What are the overheads? How you will over, uh, apportion the overheads? And today's scenario, you know, overheads are playing a very important role. What are the methods on which you can divide that overheads?
So all that is covered in cost management. मुझे ऐसा लगता है कि कॉस्ट मैनेजमेंट आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तभी मैं जनरली बच्चों को बोलता हूं कि पहला फाइनेंशियल पार्ट वन में फर्स्ट पॉइंट आप करना है financial planning, then you do cost management, then you go for planning performance and that planning budgeting forecasting, और उसके बाद आप जाए परफॉर्मेंस मैनेजमेंट में लास्ट सेकंड लास्ट है इंटरनल कंट्रोल्स। कई बार आप देखते हैं आप पढ़ रहे होते हो तो मम्मी चेक करने आती है कि भाई बच्चा पढ़ भी रहा है नहीं पढ़ रहा। आप कहीं हल्दीराम में छोले भटूरे खाने गए हो तो कूपन कहीं और से मिलता है, खाना कहीं और से मिलता है, देने कोई और आता है, पैसे कहीं और देते हैं। It means they have prepared internal control. So what should be the internal control? क्योंकि फाइनेंशियल फ्रॉड्स इतने हो चुके हैं, इंसॉल्वेंसीज हो चुकी हैं, बैंकरप्सीज हो चुकी हैं। सार्बेन्स ऑक्सले एक्ट का नाम आपने सुना होगा, एनरॉन का नाम सुना होगा, किंगफिशर एयरलाइंस का नाम सुना होगा, लेमन ब्रदर का नाम। बेटे कहीं ना कहीं इंटरनल कंट्रोल हमारा वीक था, तभी सार्बेन्स ऑक्सले एक्ट आ गया, सॉक्स एक्ट। तो हम यहां पर एज अ मैनेजमेंट अकाउंटेंट सीखेंगे कि क्या मेरी ऑर्गेनाइजेशन में सिस्टम कंट्रोल्स हैं, क्या मेरी ऑर्गेनाइजेशन में इंटरनल चेक्स हैं, क्या मेरी ऑर्गेनाइजेशन में इंटरनल ऑडिट्स हैं। अब that is covered in internal control. और बेटे लास्ट तो मैं क्या कहूं, एआई का जमाना है यार, चैट जीपीटी का जमाना है। हम बड़ी सारी स्लाइड्स, हम बड़ी सारी चीजें, और आने वाला समय बेटे धीरे धीरे चैट जीपीटी का, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, टेक्नोलॉजी का, डाटा एनालिटिक्स का, big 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 data analytics, ये सभी चीजों का, ऑटोमेटेड व्हाट्सएप्स का, तो हमें एनालिसिस करना है बेटे, जमाने से के साथ चलना है। भगवान कृष्ण ने अर्जुन को यही बोला था कि जो समय के साथ चलेगा वही आगे चलेगा बेटा। तो technology and analytics, these are the six sections, these are the six certifications which IMA people they have included in their CMA certified management accountant syllabus. तो आपको पार्ट वन में ये छह सेक्शंस करने हैं। पूरा पेपर जो आएगा वो आपके सामने है, पंद्रह परसेंट वहां से आएगा, बीस परसेंट वहां से आएगा, बीस परसेंट वहां से आएगा, पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट। एक बच्चा टोटल कर रहा है बेटा, सौ परसेंट है, टोटल कर लीजिए। मैं Bhupesh Anand अब आपसे ये कहना चाहता हूं कि आप पार्ट वन भी दे सकते हैं, पार्ट टू भी दे सकते हैं, बट जनरली मैं स्टूडेंट्स को बोलता हूं कि अगर आप फाइनल ईयर में हैं और आप जॉब कर रहे हैं तो पहले आप पार्ट टू दीजिए, क्योंकि आपने फाइनल ईयर में ये सब्जेक्ट्स किए हुए हैं, strategic financial management, financial management के बारे में आपको पता है, या कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं या कुछ ऐसे इसमें कॉम्पिटेंसी सर्टिफिकेशंस हैं, ऐसे सेक्शंस हैं जो आपके बैच मतलब आपके सिलेबस के साथ इंटरलिंक करते हैं, और थोड़ा सा मुझे ऐसा लगता है it is a mixture of theory and practical, so it is more easy. मैं ये नहीं कहूंगा ये difficult easy, but still I generally prefer कि भाई आप पहले पार्ट टू दें फिर पार्ट वन दें। आप पार्ट वन भी पहले दे सकते हैं, आप अपने मन में ये मत सोचना जरा सा भी। पार्ट टू का नाम है स्ट्रैटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट। आप देखिए जी क्या लिखा हुआ है, स्ट्रैटेजिक स्ट्रैटेजिक स्ट्रैटेजिक। मैंने कलर चेंज कलर चेंज कर देता हूं तो कि आपको ज्यादा अच्छा लगे। फाइनेंशियल मैनेजमेंट, स्ट्रैटेजी का मतलब होता है रणनीति, you know, a particular action for for doing a particular thing. मुझे कुतुब मीनार जाना है तो कुतुब मीनार जाने के लिए मुझे रास्ता देखना है, लाल किले के लिए नहीं देखना। तो it is a strategic financial management. I want to raise this much hundred million dollars and I want to raise through common stock. This is my strategy. I will be following this strategy now. What are the activities to be involved in raising that? So that is strategic financial management. इस पार्ट का हेड रखा उन्होंने और छह सेक्शन है बेटे। जैसे आपने पार्ट वन में देखा, यहाँ पे भी सिक्स सेक्शंस आर देयर. पहला सेक्शन अगर आप ध्यान से देखें पार्ट वन का है external financial investment, external financial reporting decisions, और यहाँ पर क्या है फाइनेंशियल एंड स्टेटमेंट एनालिसिस। मतलब आप बचपन से इलेवेंथ क्लास से रेशोज निकालते आए, लिक्विडिटी रेशोज, सॉल्वेंसी रेशोज। आपको क्या लगता है खाली इंडिया में निकालते हैं? बेटा रशिया में भी, अमेरिका में भी, कनाडा में भी, पाकिस्तान में भी। It means you will be analysing that, you will be comparing interfirm comparison, intrafirm comparisons, you will be doing liquidity ratios, you will be doing DuPont analysis, you will be calculating ROI, you will be calculating profitability ratios, you will be calculating turnover ratios. अब देख रहे हैं मैं किस तरह से बोलता जा रहा हूं, ऐसा नहीं कि मैंने रटा है, अंदर तक घुसा हुआ है भाई साहब, क्योंकि मैं पढ़ाता हूं। और आप दूसरे ऐसे वीडियो जो आप दूसरे देखें उन्होंने पढ़ा थोड़ी हुआ है, वो रट के चार पांच चीजें रटते हैं, बताते हैं और आप प्रभावित हो जाते हैं। बेवकूफ हैं वो भी और आप भी। तो सेकंड है जी कॉर्पोरेट। आप देखिए बीस परसेंट एनालिसिस, आप as a management accountant you have to analyse the things. सुननी सबकी है, फिर एनालिसिस करना है। Corporate finance, you are a management accountant, you will be becoming a certified management accountant of a corporate entity, my dear friends. आप पार्टनरशिप फर्म के नहीं, प्रोपराइटर के नहीं, सोसाइटी के नहीं, ट्रस्ट के नहीं, मैं आपको मैनेजमेंट अकाउंटेंट बनाऊंगा किसी कॉर्पोरेट एंटिटी का, और उस कॉर्पोरेट एंटिटी को फाइनेंस चाहिए। पैसा पैसा करती है, ये ले तू पैसा, हो जा तू मेरी। सुना होगा गाना आपने कैटरीना का। तो बेटे आप फंड्स को देखेंगे, फंड्स रेस कैसे होते हैं, what are the sources of funds, what is the cost of that, what is the weighted cost, what I mean by debt, what I mean by equity, what I mean by foreign exchange, what I mean by, it means there are six units. इस सेक्शन में छह यूनिट्स हैं और मेरा पेट सेक्शन बी है। जनरली मैं पार्ट टू में बोलता हूं कि पहले आपको पार्ट बी में, पार्ट टू में सेक्शन बी करना चाहिए कॉर्पोरेट फाइनेंस। ठीक है जी। तो कॉर्पोरेट फाइनेंस के अलग से मैंने वीडियोस प्रिपेयर किए हैं, अगर आपको देखना है कि कॉर्पोरेट फाइनेंस में ही क्या है तो we I have prepared a separate video for corporate finance, you can go for that. Third है बिजनेस डिसीजन एनालिसिस, पच्चीस परसेंट है भाई साहब। अगर आप ध्यान से देखें इसमें भी और इसमें भी, पार्ट वन में भी और पार्ट टू में भी बीस परसेंट से ज्यादा वेटेज एक ही को मिली है, जिसका नाम है बिजनेस डिसीजन एनालिसिस। आजकल का जमाना वो पुराने जमाने जैसा नहीं है। आप मैनेजमेंट अकाउंटेंट हैं, रिलायंस ने रेट्स बढ़ाए, रिलायंस रिलायंस के आप मैनेजमेंट अकाउंटेंट हैं, you have cleared CMA USA, आपके पास जियो का uh, Prabha, uh, you are owning, you are, you are managing that Jio version. And suddenly on one day you realize that Elon Musk and Tata, Ratan Tata, they have started with BSNL and they have started like these schemes free of cost. So you have to change your decisions. आपको अपनी decisions जो पहले सोची हुई थी बदलनी पड़ेंगी यार। जमाना बदल सा रहा है, कितनी जल्दी हर चीज तो बदल जाती है, आपके हर विचार तो बदल जाते हैं। कभी कहते हो सीएमए करूंगा, कभी कहते हो मैं ये करूंगा, कभी कहते हो वो करूंगा, कभी कोई कुछ कहेगा, गर्लफ्रेंड कुछ कहेगी तो अच्छा ये बेवकूफ हो आप। बेटे आपको एक स्टिक करना है, पहले अपनी थॉट्स देखनी है, विजन देखनी है, चाहते क्या हो, हॉबी क्या है, सब्जेक्ट क्या है। ये अलग से मैंने वीडियोस प्रिपेयर किए हैं कि which course is to be done, because मैंने सब किए हैं इसलिए ज्यादा बेटर मैं गाइड कर पाऊंगा। तो बेटे ये बिजनेस डिसीजन एनालिसिस है, ठीक है जी। तो, अ, अ, हम कौन सा प्रोडक्ट बनाएं, ए बनाएं, बी बनाएं, सी बनाएं। अच्छा फ्लैट सपोजिंगली आप you know Soni के, सोनी के, अ, सर्टिफाइड मैनेजमेंट अकाउंटेंट बन जाते हैं, तो the point is whether you should go for LED और एलसीडी टीवी स्क्रीन्स और whether you should go, should, you should go for flat screens और कर्व स्क्रीन्स। अलग अलग डिसीजंस लेनी पड़ती है। लीज वर्सेस बाइंग की डिसीजन है, मेक वर्सेस बाइंग की डिसीजन है, which is to be shut down, which is to be continued, all that is very important. तो दोस्तों मैं आपसे ये कहूंगा कि 25% की वेटेज है, आप चेक कर लीजिए, किसी की 25 नहीं है, किसी की 25 नहीं है भाई साहब। एंटरप्राइज रिस्क मैनेजमेंट, पहले इसका नाम था रिस्क मैनेजमेंट, अभी उन्होंने नए सिलेबस में इसको डाल दिया enterprise risk management, and they have added some learning outcomes. घबराना नहीं है, अगर आपके पास पुराने लेक्चर्स भी हैं, पुराने मतलब इ-, ए, उससे पहले के हैं थोड़े से, तो कोई बात नहीं, घबराना नहीं है। Bhupesh Anand है, आपको ए टू जेड बताएगा। Enterprise risk management, risk management, risk, risk is the uncertainty. आपको पता ही है, दिल हूं हूं करे घबराए, सुबह से रात तक आप आजकल अनसर्टेनिटीज में देखते हैं, पता नहीं क्या कब हो जाए। तो how to manage that, how to see the risk, how, how to see the risk budgeting, all that is covered in this. And then we will be discussing with capital investment decisions. Capital investment decisions, बेटे कैपिटल इन्वेस्टमेंट डिसीजंस का मतलब है कि आज हम बात करें मर्जर अमालगमेशन की, तो एलन मस्क और रतन टाटा ने जो किया बीएसएनएल के साथ, you know they have done a capital investment decision. आप अपनी लाइफ में सीएमए ज्वाइन करके कैपिटल इन्वेस्टमेंट डिसीजंस करोगे, क्योंकि कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिसमें समय ला-, ज्यादा लगता है, पैसे भी ज्यादा लगते हैं और इरिवर्सिबल होती हैं। मैंने टीचिंग प्रोफेशन ज्वाइन करके it is it is a capital investment decision. Ratan Tata ने you know nano start किया हुआ जिस जमाने में, तो कैपिटल इन्वेस्टमेंट डिसीजन। तो what are the capital investment decision, what is time value, what is NPV, what is IRR, what is payback period, what is discounted payback period, what are the factors to be taken into account. ये सभी बातें हम यहां करते हैं और लास्ट में कहते हैं कि धर्म उसी की रक्षा करता है जो धर्म की रक्षा करता है। तो बेटे सर्टिफाइड मैनेजमेंट अकाउंटेंट के लिए you should be aware of professional ethics, हम एथिक्स की बातें करेंगे, हम हमें क्या नहीं करना चाहिए, क्या करना चाहिए, इन सब की बातें डिस्कस करेंगे। आई थिंक मैंने एक आइडिया आपको दिया है। तो अगर आपको और ज़्यादा नॉलेज चाहिए, और ज़्यादा पता लगना चाहिए, और आपको लगे कि आज हाँ सर ने कुछ डिफरेंस बताया है, एज ए बाकी सब जैसे कॉपी पेस्ट हल्का फुल्का बता दिया, नहीं बेटे मैं तो और गहरा उतरना चाहता था। मैं अभी नेक्स्ट वीडियोस में और अलग अलग टॉपिक्स में बनाऊंगा कि आपको लॉजिकली मैं बता पाऊं आपके लिए। मैंने कहा मेरी टीम बेटे ट्वेंटी फोर बाय सेवन खड़ी है, आप पूछिए ना, आप बताइए ना, आप हमें कांटेक्ट कीजिए ना कि भाई CMA USA के लिए अगर आपका नाम आना चाहिए तो आप हमारे वीडियोस को कंपेयर कीजिए ना बाकी सबसे। खुली छूट है यार, हम तो खुद हमने एक कंपैरिजन लिस्ट बनाई है, बाकी सबकी Playlist और अपनी रखी है, है दम तो कंपेयर करके देख के देखो कि कौन क्या पढ़ा रहा है बेटे, कैसे समझ आता है आपको। बाकी लोग ऐड का खा रहे हैं बेटे, ऐड लगा देते हैं, स्पॉन्सर कर देते हैं, आप, आप, आप प्रभावित हो जाते हो, लाखों रुपए दे देते हो। मैं अब ज्यादा कुछ नहीं बोलूंगा, आप प्लीज नंबर्स नोट करें, इनको हमारी यूट्यूब में वीडियोस देखें, कंपेयर करें, और आपको अगर कस्टमाइज और ज्यादा पूछना है कि आपकी फील्ड कौन सी है, भाई तो you should go over CMA, ACCA, CFA, CPA, Bhupesh Anand सब कराता है, आपको कस्टमाइज काउंसलिंग भी मिलेगी। मिलते हैं बेटे, be happy, be jolly, be cheerful.